ओम शांति। आध्यात्म के मार्ग पर चलते हुए हम सभी का मुख्य लक्ष्य है संपूर्ण निरहंकारी बनना, अर्थात मैंपन से पूरी तरह मुक्त हो जाना। मैंपन का सूक्ष्म अंश भी जिनके पास नहीं रहेगा वे विजयी रत्न बन जाएंगे, बहुत महान बन जाएंगे और उनके द्वारा बाबा जो करण करावनहार है अपने महान कर्तव्य कराएगा। जिनके पास मैंपन होगा वो खुद करेंगे, बाबा क्यों कराएगा उनसे। तो इसके लिए बहुत श्रेष्ठ धारणा है निमित्त भाव, सेवा भाव। हम सभी निमित्त समझें अपने को। बाबा ने ही हमें चुना है, उसने ही हमें योग्यताएं दी हैं, उसने ही हमें संपूर्ण ज्ञान दिया है, उसको ही शुक्रिया करें और वही हमारे द्वारा सब कुछ कराता है। तो करण करावनहार अपना श्रेष्ठ कार्य करा रहा है। ये बहुत स्पष्ट रियलाइजेशन हो, क्योंकि बिना रियलाइजेशन के आत्मा इसको एक्सेप्ट नहीं करती। रहता है हम कर रहे हैं, ठीक है बाबा ने ज्ञान दिया, सब कुछ दिया, लेकिन कर तो हम रहे हैं, लेकिन ये नहीं, हम केवल निमित्त हैं। इससे मैंपन का भाव मिट जाएगा, अभिमान मिट जाएगा। और जो हम अपनी सेवाओं के प्रति कहीं स्वार्थ रखते हैं, कहीं सेवाओं को गिनते रहते हैं, वो सब समाप्त होकर हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा अलौकिकता आ जाएगी। इस तरह हमें निर्माण बनना है। निर्माण का अर्थ दो हैं, निर्माण करने वाले, विश्व का निर्माण, कंस्ट्रक्शन, और निर्माण बिल्कुल ईगोलेस, निरहंकारी। जो संपूर्ण ईगोलेस होंगे वही श्रेष्ठ युग के निर्माण में मुख्य भूमिका निभाएंगे। ये भगवानोवाच है। तो हमें वैसे भी सोचना है, अहंकार तो बिखराव लाता है, संगठनों को तोड़ता है, टकराव पैदा करता है, अपनी स्थिति को बिगाड़ता है, लोग भी दूर हो जाते हैं। जहाँ संगठन अच्छा नहीं है, जहाँ एक के अलावा कोई नहीं है, वहाँ समझ लें अहम मैंपन ज़्यादा है, उससे व्यवहार रूखा है। तो हम सभी एक महान लक्ष्य बनाएं। हमें निमित्त भाव पूरी तरह से धारण करना है।
और पूरा निर्माण चित्त हो जाना है। तब हम विश्व के नवनिर्माण में बाबा को संपूर्ण मदद कर सकेंगे। अगर हमें अहम भाव रहा या सत्ता का भाव रहा, अपनी अथॉरिटी का भाव रहा, उसका हमने मिसयूज किया, तो हमारी सूक्ष्म शक्तियाँ नष्ट होती ही रहेंगी। तो बहुत ध्यान देंगे निर्माण चित्त होने पर। इसी में आ जाता है नम्रता भी, ह्यूमिलिटी भी, पोलाइटनेस भी, बहुत स्वीटनेस भी। इससे लोग भी हमसे बहुत प्रभावित होंगे, हम प्रभावशाली बन जाएंगे, हमारे बोल का प्रभाव भी दूसरों पर बहुत पड़ेगा और हमारे प्रैक्टिकल जीवन से सेवा भी होगी, दूसरों को गुणदान भी होता रहेगा। अर्थात दूसरे हमसे लगातार गुण सीखते ही रहेंगे, क्योंकि जो व्यक्ति निर्माण चित्त हो जाता है वो सरल चित्त भी सहज ही बन जाता है, वो सहनशील भी हो जाता है। इसे एक श्रेष्ठ गुण को धारण करने से कई गुण सहज ही जीवन में आ जाते हैं। वो सबको सम्मान भी देने लगता है, वो सबको आगे भी बढ़ाने लगता है और इससे बाबा की सेवाओं का कार्य तीव्र गति से आगे बढ़ने लगता है। तो हम अपन को पीछे छोड़ चलें, क्योंकि हम बाबा के लिए हैं, हमारा जीवन बाबा के लिए है, अपने लिए नहीं, स्वार्थ पूर्ति के लिए नहीं, इच्छाओं को पूर्ण करने के लिए नहीं। हम ये बहुत सुंदर चिंतन करते रहें। तो आइए हम निमित्त भाव भी धारण करें और निर्माण चित्त भी बने और अपनी श्रेष्ठ मंजिल को सहज ही प्राप्त करें। ओम शांति।